लेकिन ये छटे दिन में मुझे लगता है कि कई लोगों की छुटी होने वाली है आज तक हम ये कहते थे कि जक्यूर रह्मान लक्फी और हाफी सहीद इनका 26 ग्यारा के आतन की साजीश में वो शामिल है लेकिन पाकिस्थान से तरप से नकारा जाता था लेकिन आज कोर्ट में जो हमने डॉक्यूमेंटरी एविडन्स सबुत पेश किये उससे साब जाहिर हो गया और साजीत मीर में भी एक्सप कर लिया कि हाफी सहीद और जक्यूर रह्मान लक्फी इनके खिलाब कोई एक्शन नहीं होगी लक्फी को जो जेल में डाला है वो सिर्फ सुफरफीशल एक्शन है क्योंकि बार बार डेविड हिडली अमेरिका से साजीत मीर को इमेल भेज़ता था और इमेल के दोरा वो जानने की कोशिश करता था कि हाफी सहीद और जक्यूर रह्मान लक्फी और जो अलग लशकर है उनके खिलाब कोई कारवाई हैं के नहीं देविड हिली को हमने आज होटेल टाज में जवातन की हमला हुआ था उसके बारे में जो हमारी खुपिया एजनसी ने कॉन्वरसेशन इंटरसेप किया था वो सीडी आज प्ले करके दिखाई और हमने पूछा कि होटेल टाज में जो भी कॉन्वरसेशन चल रहा है इसमें कितने लोग है तो उसने साप कहा कि उसमें तीन और चार आदमी है और तीन और चार में से उसने तीन आदमियों के आवाज आज पैचाने पहला शक्स उसने कहा कि अबू काफा अबू अलखामा और साजित मीर